बाएं गलव के अंगूठे पे थोड़ा सा ध्यान दीजेगा किस तरह से एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन आपको नदर आएगी वहाँ रोई शर्मा अब क्रीस पे आए हैं बल्ले बाजी के लिए रोई शर्मा शॉट गेंड डाले इनको तो मत डालिए क्योंकि अगर चोटिल भी है तब भी यह छक्का मार सकते हैं वही किया यहां पर रोई शर्मा को यहां आप नहीं पगड़ सकते फिर से चोटी गेंड फिर से हवा में शॉट कहां जा रही है यह गेंड सीधा स्टैंड में कोई भी वह लेंथ जिसमें उनको स्क्वेर आफ ड़ विकेट खेलने के लिए बजबूर करें वो उनको सुविधा देगी एक और बढ़िया शॉट भाई यह तो पहले बल्लेबाजी करने ही आ जाते यह बड़ा शॉट आया है इसी वज़ा से रोई शर्मा का स्ट्राइक पर रहना बहुत ज़रूरी है अब कुछ निर्भर करता है इस खिलाड़ी के ऊपर step out करने का की कोशिच भी नहीं की जरूरत क्या है अगर आप इस प्रकार के शॉट खेल सकते हैं तो with the turn यह शॉट लगाया सीधा mid-ricket छेत्र में stand में और अब नहीं छोड़ेंगे आप नहीं छोड़ेंगे रोही चर्मा भाई वह अब वहीं से ठेसे उसी चेत्र में stand में सीधा बाउंडरी मिलेगी यहां पे और बड़ा हिट आ गया सामने दे मारा है भारत को मैच जीतने के लिए और इस शंकला को बराबर रीपर लाने के लिए यह भी 95 मीटर दूर इस बार इंतजार किया चतुराई दिखाई अकलमंदी दिखाई और उसके बाद यह छक्का लगाया झाल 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 झाल